तरोन डाइरी तो पार्ट टू है ये तो अभी हम जो है वो शाम टाइम मनाली पहुंच में है तो जैसे आपको पता है कि अभी क्रिस्मिस है 25 को तो बहुत भेड़ा यहां पर तो आप देख सकते हो आस-पास तो ग्रैफिंग भी मिलेगा आपको तो अभी जो है हम लोग जा आपने होटल हमारी जा होटल में बुक किया था उ उल्ड मरी प sourd मनाली पे क्योंकि जब ह centr意 में तो बहुत ऐसको यह मिश्कुल होते है तो अब हम थोड़े बहुत कैफे यहां पर एक्स्प्रोर करेंगे तो यह आप देख सकते हो यह हमारा होटल का रूम था तो काफी अच्छा था मेरी मार्केट मेरी तो अभी जो हम थोड़े वह यहां पर अपने कैफे में आग से लिए उन्दोडार जोने आपर पर सिंगर आ नहीं है मार्केट में जा रहे हैं महीं को देना लिकला मार्केट है वहां पर जा रहे हैं अब यह पर बाहर कम कुछ खा किया जाएंगे तो आप देख सकते हो राग को थाई भी काफी है और काफी लोग है बहुत जगा लोग है अपिकी विसमस का टाइम और नूवी अगे तरुन डाइरी तो आज हमारा है डे टू मनाली में तो कल शाम हम शांगर से मनाली आगे थे बहुत क्राउट है यहां पर अभी तो हमारे होटल का चेक आउट हो रहे है अब ही एक गंटे में इसके बाद जो है हम जाएंगे वसिस टेंपल और उसके बाद जो है शाम को कर दिया होगा तो जल्दी से जो है हम ब्रेकफस्ट करके हम निकल रहे हैं सो ब्रेकफस्ट करने के बाद जो है जल्दी से रिडी ओ गया था चलो अब हम जो हूँ निकलते हैं अब मार्किट में मैनारली का है हमारा दूसरा दिन, अभी हम जा रहे हैं छो एख और अभी हम आंफानारली से जो हे जा रहे हैं, मोटी आख लेगे हम पारिकि घा परतीम जब गेखेप आथकी में ज़ूद है कि छाए कि हम डार्ट करें दरूज rivers अब हम जो है वो जा रहे हैं और मनाली से ओटो से आए थे हम तो अब जो है अब डारेक्ट निकल रहे हैं अडिमबा टेंपल के लिए हैं अब हम जा रहे हैं हडिमबा टेंपल तो बहुत मज़ा आ रहा है क्योंकि अभी क्रिस्मस है तो काफी ज़्यादा क्राउड है यहां पर सब्सक्राइब करने के लिए तो कितनी दूर दूर से लोग यहां पर आए वह आप देख सकते हों कि अब हम अब मत्र के दर्शन करने के बाद जो है वह हम निकल रहे हैं तो फाइनली अब हम अडिमबा टेंपल से वापीस आ रहे हैं तो काफी ज़दा क्राउड है तो अब यहां से निकल के हम लोग जो है वह मोल रोड जाएंगे नीचे अब कर दिमबा टेंपल के बाद हम जो जो है वह आगया है ओल्ड मनाली मोल रोड पर इसना पीड है यहां पर क्रिस्मस का बहुत ज्यादा यहां पर जो हो वह बीड है कि मैं आपको दिखा देता हूं तो फिर भी निया नी हुए और पिद्री उम्हारा होगी तो इस वाले में भी पार्टी थी यहां पर जो मफले दोड़ी शोल वगरा काफी संदर है तो यह देखने के हम जोड़े हैं के शोल वगरा खरीद के अब हम वापिस निकल रहे हैं देखते हैं शिशु जाना है क्योंकि ट्रैसिक भी बहुत है या तो शिशु जाएंगे या तो हम का सोल के लिए निकलेंगे तो आप मैनाली आए और मैनाली के मॉमोज और सिदू नहीं आपने ट्राव कि तो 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 इसको मैं 10 में 10 पॉइंट ओंगा अब हम शिशु जानी पाए तो हम लोग वापिस कस ओल जा रहे हैं तो कस रास्ते में जो हमें पैराग्लाइडिंग का दिखता है तो मैंने कभी पैराग्लाइडिंग निकी तो मैंने सोचा हम हम सिशु तो गई नहीं तो कुछ और अड़ जो सब्सक्राइब करें अब Gabi सब्सक्राइब करें लिए होग इन CT इस पहले वंया गाड़ी आर है थो उसके संब्सक्राइब कपर लेकिए जहां से दो प्रग्लाइब करनेके लिह जा रहे हैं यहां से हम लोग जो फिर तो Rendez टार सबसे डिफिकल्ट एक्स्पीरिंस करने जा रहा हूं तो यहां से अभी हमारे साथ दो पाइलिट और उनकी गाड़ी और वो लोग जाएंगे जहां से हमने उपर से फ्लाइ करना है तो वहां पहुंचने के बाद जो है हम लोग वहां से फ्लाइ करेंगे तो बहुत ही जागा ह मैं क्या होने वन है तो चलो देखते हैं छपाइलो गयाईस सो आज मैं अपनी लाइफ का सबसे अद्वे में गो сможंदंश करने जा रहा हूं पैरा ग्लाइडिंग करने मेरी उक्त सल्क ना कि मैं पैरा घ्लाइडिंग गरूंगा एक दो साल मैं बत आज मौका मिला है तो तो अब मैं जो हो गया हम उठने के लिए तो बहुत एक्साइटेड हूं मैं और आपको भी कभी मुका मिलता है तो कभी आपको छोड़ना ने चाहिए तो अपनी जिंदी की जीन चाहिए खुल के तो अब मैं आपको बताता हूं मैं साथ क्या हुआ है आपली आप देख सकते हो मैं हावा में हूं तो यह भाया का गोपरो था तो मैं ने जा यादसे आप मतलब मतलब विप्रोमें रिख बनानी है अब एक्स्टर चार्ज ले ले लेना थीन सचा बिए रशान चो तो वीडियो बना रहा हूँ आप अमेजन कर सकते हो अगर यहां से फॉन गिरा तो मेरा फॉन मेरको जिन्दिगी में कभी वापिस निए बट एक बार पार ग्लाइडिक करनी है और वीडियो ना बने तो क्या मजाएगा तो मैंने भी रिस्क निकाल कि अपना फॉन निचे जा रह यहांने अभी मेरको तीन चार इतने अच्छे स्टंट करवा है पेराशूट पे जिग जैग मजा आ गया तो फाइनली अब जो है वह वह लैंडिंग कर दें हम लोग तो यह आप यह देख सिखते हो और मैंने अपना फॉन बिंदास निकाला था कि अब कुछ नहीं होगा त तो अब फाइनली हम जो हो कासयल मार्कट में पहुँंच चुके हैं तो यहां पहुत चुके में हैं रगाकन हुआ होगा है आप एक्सपोर्ट क्यों एंड में हमने जो इस्राइली फूड खाया आज है हमारा थर्ड दे और अभी में हूं कसोल मैं तो भी हम कसोल से वह वापिस जारे हैं शिम्ला के लिए तो तीन दिन का ट्रिप था यह काफी जादा मज़ा आया तो पसोल ना पी काफी मज़ा आया कल शाम को हम पहुंच गए थे आठ सड़े आठ ट्रैफिक होता उसके बाद जो है फिर हम एक कैफे में गए थे वहाँ पर दिनेर करके वापिस नहीं पर हमारे होटल में ही जो है व breakfast क hiss driving निकल नहीं हम लोग को वहीं कि डास्टे में ही कि टाइम निकलना है क्योंकि ट्रैफिक होटा है तो हम द falti कर दो नहीं होंरा की दिखते हैं हम जो की इस तूर्द द्रो आण्यों यूकर दो वह फिर्ट यहां पर बहुत टेस्टी थे हैं यहां पर भी तो यहां पर रुक रहे थे तो आप यह सकते हो सिट्डू और पनीर मॉमोज और वेज मॉमोज खाके फिर हम जो है अपनी जन्नी कर रहे हैं तो अब यहां से खाला खाले के बाद हम जोग जन्नी स्टार्ट करते हैं तो यह था मेरा तीन दीन का जो है वो ट्रिप आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही होगी अगर अच्छी लगी होगी तो प्लीज लाइक कर देना शेयर कर देना और अगर आप तरुन डाइरी पे नए हो तो आई तिंक आपने अभी तक जो हो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दिया होगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू फोवचिंगी